हमारे खेल की भनक अमीरों को लग गई।
मारे से पहले, लूटे से पहले वार्निंग देना शौक है।
Thalapathy Vijay की फिल्म Leo box office पर रुकने का नाम नहीं ले रही और फिल्म ने छह दिनों में दुनिया भर से कर ली है ताबड़तोड़ कमाई। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे लियो के छह दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, Tiger Shroff की फिल्म गणपत के पांच दिनों के कलेक्शन के बारे में, तो Raviteja की TIGER Nageswara Rao के भी पांच दिनों के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में। इसके अलावा आपको बताएंगे भगवंत केसरी के भी छह दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे दोस्तों यहां पर इन चारों फिल्मों ने दुनिया भर से अब तक टोटल कितने करोड़ की कमाई कर ली। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें तेलुगु फिल्म भगवंत केसरी के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे नंदमूरी बालाकृष्णन, अर्जुन रामपाल, काजल अग्रवाल और श्रीलीला। इस फिल्म को सिर्फ एक लैंग्वेज तेलुगु में रिलीज किया था, लेकिन फिल्म ने एक ही भाषा में दुनिया भर से की है ताबड़तोड़ कमाई। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म ने छह दिनों के अंदर ही सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन कर लिया है। फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन इकहत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा का किया था। वही फिल्म ने अपने चौथे दिन इक्कीस करोड़ पचास लाख रुपए कमाए थे, तो पांचवें दिन फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन ग्यारह करोड़ दस लाख रुपए का रहा था। वही दोस्तों भगवंत केसरी फिल्म आज यानी कि अपने छठे दिन भी वर्ल्ड वाइड मार्केट से तेरह करोड़ पचास लाख रुपए कमा रही है। और इसी के साथ दोस्तों भगवंत केसरी का शुरुआती छह दिनों में world wide total gross collection हो रहा है एक सौ सत्रह करोड़ बारह लाख रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म का बजट है सौ करोड़ रुपए और फिल्म ने छह दिनों में ही एक सौ सत्रह करोड़ से ज्यादा की कमाई की। यानी कि दोस्तों यह फिल्म दूसरे हफ्ते भी अगर अच्छा कलेक्शन करेगी तो भगवंत केसरी बॉक्स ऑफिस पर सीधी सीधी सुपरहिट हो जाएगी। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें Raviteja की pan India film Tiger Nageswara Rao के बारे में, तो दोस्तों TIGER Nageswara Rao को सिनेमा घरों में रिलीज हुए आज हो चुके हैं पांच दिन। हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा पांच भाषाओं में रिलीज हुई फिल्म TIGER Nageswara Rao ने अपने शुरुआती पांच दिनों में अच्छा खासा कलेक्शन कर लिया है। हालांकि फिल्म हिंदी मार्केट में उतनी कोई खास कमाई नहीं कर पाई, लेकिन इस फिल्म ने साउथ से ही दमदार कलेक्शन किए हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि TIGER Nageswara Rao ने शुरुआती तीन दिनों में इंडिया कलेक्शन सत्ताईस करोड़ का किया था। वही चौथे दिन फिल्म का इंडिया से कलेक्शन चार करोड़ तीस लाख रुपए का रहा। बात करें इस फिल्म के आज के कलेक्शन की, तो दोस्तों यहां पर TIGER Nageswara Rao आज भी कल के मुकाबले बेहतर परफॉर्म कर रही है और फिल्म पांचवें दिन इंडिया कलेक्शन लगभग चार करोड़ पचास लाख रुपए का करने वाली है। यानी कि दोस्तों TIGER Nageswara Rao का शुरुआती पांच दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन पैंतीस करोड़ अस्सी लाख रुपए का हो चुका है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन बयालीस करोड़ साठ लाख रुपए।
बताना चाहूंगा दोस्तों Tiger Nageswara Rao का शुरुआती पांच दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन उनपचास करोड़ सत्तर लाख रुपए का हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म पांच दिनों में लगभग पचास करोड़ की रेंज में कलेक्शन कर रही है। बताना चाहूंगा दोस्तों यहां पर Tiger Nageswara Rao का जो बजट है वो है पचपन करोड़ रुपए। तो फिल्म ने अपने बजट के आसपास की कमाई पांच दिनों में ही कर ली है। यानी कि दोस्तों Tiger Nageswara Rao भी अगर दूसरे हफ्ते में अच्छा परफॉर्म करती है तो ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर हिट या सुपर हिट हो जाएगी। वही दोस्तों अब अगर बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई बॉलीवुड की मेगा बजट फिल्म गणपत के बारे में, तो विकास बहल के डायरेक्शन में बनी गणपत फिल्म, जिस फिल्म में Tiger Shroff के साथ कृति सेनन, अमिताभ बच्चन देखने को मिले थे। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म का बजट है दो सौ करोड़ रुपए और इस फिल्म को भी पैन इंडिया रिलीज किया था। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो ये बॉलीवुड फिल्म है लेकिन इस फिल्म को हिंदी के अलावा साउथ लैंग्वेजेस में भी रिलीज किया गया था। हालांकि फिल्म ने हिंदी से भी कोई खास कमाई नहीं की और फिल्म का ओवरसीज कलेक्शन भी उतना बेहतर नहीं रहा। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म Tiger Shroff के करियर की सबसे महंगी फिल्म है, लेकिन कलेक्शन के मामले में यह फिल्म Tiger Shroff के करियर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म बनने वाली है। अगर बात करें यहां पर गणपत के सभी भाषाओं के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों गणपत फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन दस करोड़ अस्सी लाख रुपए का किया था, तो चौथे दिन फिल्म का कलेक्शन सिर्फ एक करोड़ बहत्तर लाख रुपए रहा। हालांकि दोस्तों आज पांचवें दिन दशहरा होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में एक हल्की सी ग्रोथ है कल के मुकाबले, यानी कि गणपत फिल्म पांचवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन दो करोड़ दस लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ Tiger Shroff की फिल्म गणपत का शुरुआती पांच दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन चौदह करोड़ बासठ लाख रुपए का हो रहा है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन सत्रह करोड़ चालीस लाख रुपए। बता दो दोस्तों गणपत फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन है पांच दिनों में वो हो रहा है लगभग इक्कीस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का। जी हाँ दोस्तों, फिल्म का बजट दो सौ करोड़ रुपए, लेकिन फिल्म पांच दिनों में सिर्फ इक्कीस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए कमा पाई। यानी कि दोस्तों Tiger Shroff की फिल्म गणपत बॉक्स ऑफिस पर काफी पीछे रह गई। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें दो हज़ार तेईस की one of the biggest film Leo के बारे में, तो Lokesh Kanagraj के डायरेक्शन में बनी लियो, जिस फिल्म में Thalapathy Vijay सर के साथ में Sanjay Dutt, त्रिशा कृष्णन, अर्जुन सरजा देखने को मिले थे। बता दो दोस्तों यहां पर लियो को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा लगभग चार से पांच भाषाओं में रिलीज किया था और फिल्म ने हर एक भाषा में ऐतिहासिक कलेक्शन किया है। मतलब कि फिल्म ने साउथ इंडिया में तो ताबड़तोड़ कमाई की, लेकिन फिल्म के जो हिंदी कलेक्शन है वो सबकी उम्मीदों से ज्यादा है। क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के रिलीज होने के पहले सबको लगा था कि भैया लियो को हिंदी मार्केट में बॉलीवुड की फिल्मों से कंपटीशन मिल रहा है, फिल्म का इधर प्रमोशन भी नहीं हुआ और इसके अलावा लियो का हिंदी वर्जन मल्टीप्लेक्सेस में भी नहीं रिलीज हुआ है, तो शायद लियो फिल्म हिंदी में नहीं चलेगी। लेकिन दोस्तों हिंदी में तो लियो फिल्म ने ताबड़तोड़ कमाई करके उन सब का मुंह बंद कर दिया जिन्हें लग रहा था कि लियो हिंदी मार्केट में फ्लॉप हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहाँ पर लियो फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो सबसे पहले मैं आपको इस फिल्म के हिंदी कलेक्शन बता देता हूं, उसके बाद जानेंगे हम इस फिल्म के पांचों भाषाओं के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन। तो दोस्तों यहां पर लियो फिल्म ने हिंदी मार्केट से चार दिनों के वीकेंड में नेट कलेक्शन किया था ग्यारह करोड़ तीस लाख रुपए का। वही पांचवें दिन फिल्म का हिंदी नेट कलेक्शन दो करोड़ दस लाख रुपए का रहा। वही ये फिल्म आज यानी कि छठे दिन हिंदी मार्केट में पांचवें दिन से भी ज्यादा कमाई कर रही है। जी हाँ दोस्तों, हिंदी नेट कलेक्शन लियो का अपने छठे दिन लगभग दो करोड़ पचास लाख रुपए का हो रहा है। इसी के साथ दोस्तों लियो फिल्म का शुरुआती छह दिनों के अंदर हिंदी नेट कलेक्शन हो रहा है पंद्रह करोड़ नब्बे लाख रुपए, तो हिंदी ग्रोस कलेक्शन लगभग उन्नीस करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, फिल्म हिंदी मार्केट से उन्नीस करोड़ का ग्रोस कलेक्शन कर चुकी है। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें सभी भाषाओं के कलेक्शन के बारे में, तो भैया फिल्म ने सभी भाषाओं में भी वर्ल्ड वाइड मार्केट में बहुत ही बेहतरीन कमाई की है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि लियो फिल्म ने चार दिनों के वीकेंड में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन एक सौ पंचानवे करोड़ का किया था। सबको लगा था कि फिल्म पांचवें दिन मंडे होने की वजह से शायद बीस पच्चीस करोड़ रुपए कमा पाएगी, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि लियो फिल्म ने अपने पांचवें दिन मंडे होने के बावजूद भी ऑल इंडिया नेट कलेक्शन इकतीस करोड़ पचास लाख रुपए का किया। हालांकि बात करें आज यानी कि छठे दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आज इस फिल्म को मॉर्निंग वाले शोज में ही जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला। वही आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट शोज की बुकिंग भी काफी शानदार हो चुकी थी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आज हॉलीडे का फायदा फिल्म को भरपूर मिल रहा है। तो जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक लियो फिल्म अपने छठे दिन इंडिया नेट कलेक्शन लगभग पैंतीस करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों Thalapathy Vijay की फिल्म लियो का शुरुआती छह दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है दो सौ बासठ करोड़ का, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन तीन सौ बारह करोड़ रुपए। बात करें ओवरसीज कमाई यानी कि विदेशी कलेक्शन की, तो दोस्तों लियो फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में डेढ़ सौ करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया है। जी हां दोस्तों, लियो फिल्म का जो ओवरसीज ग्रोस कलेक्शन है वो हो चुका है एक सौ छप्पन करोड़ रुपए। और इसी के साथ दोस्तों Thalapathy Vijay की फिल्म लियो का छह दिनों के अंदर जो world wide total gross collection होता है वो हो चुका है चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, लियो फिल्म छह दिनों में दुनिया भर से चार सौ अड़सठ करोड़ की कमाई कर रही है। तो दोस्तों फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हो चुकी है ब्लॉकबस्टर हिट। अब देखते हैं कि इस फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो आखिर कहां तक जाता है।